Open book exam क्या है? और CBSE BOARD के स्टूडेंट्स के लिए जो नई खबर है, बहुत ही ट्रेंडिंग ये न्यूज़ रही है। और जितने भी स्टूडेंट्स अभी CBSE BOARD में होंगे या जिस जिनका जो टेंथ क्लास में होंगे या ट्वेल्थ क्लास के होंगे, जो बोर्ड का एग्ज़ाम देने वाले हैं, उनके लिए ये बहुत ही ज़रूरी न्यूज़ है जो सभी को जाननी बहुत ज़रूरी है। तो क्या ये सही है कि अब आपका पेपर साल में दो बार होगा? और क्या ये भी बात सही है कि आपका जो पेपर होगा वो open book exam होगा? तो इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। So hey guys, this is Shruti here and welcome to you all in my channel. आज हम सभी इसी बात पे बात डिस्कस करेंगे कि क्या ये न्यूज़ सही है और क्या सच में आपका पेपर एक साल में दो बार होगा और क्या आपका जो एग्ज़ाम होगा उस वो open book exam होगा। तो इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। अब यहाँ पे देखिए, ये जो न्यूज़ है ये ट्विटर पे ट्विटर पे आई थी और ये CBSE न्यूज़ है। या यहाँ पे जो CBSE से रिलेटेड यानी कि जो बोर्ड है आपका, उससे रिलेटेड जो एग्ज़ाम से रिलेटेड जो भी खबर होती है वो यहाँ पे आती है और ये न्यूज़ एकदम हंड्रेड परसेंट सही है। तो यहाँ पे देखिए, इसमें लिखा है twice a year boards to be rolled out from 2026 confirms। अब ये देखिए, ये फोर चार दिन का, चार दिन पहले का ये न्यूज़ है। तो देखिए, इसमें लिखा है कि आपका पेपर जो बोर्ड होगा, बोर्ड का पेपर होगा, चाहे वो टेंथ का हो चाहे वो ट्वेल्थ का हो, वो कितने देर होगा, आ, मतलब कि साल में आपका दो बार होगा। और ये जो रूल है ये कब से चलेगा, मतलब इस साल तो नहीं, चौबीस से पच्चीस तो नहीं, इस साल नहीं ये रूल फॉलो करेंगे ये लोग, लेकिन 2025 से 2026 यानी कि अगले साल जब आप 2000 जो इस साल है वो तो फ्री है, उनका पेपर जैसे होता है वैसे ही होगा, लेकिन जो 2025 में स्टूडेंट्स जो जाएँगे, जो इस समय नाइन्थ में होंगे या जो इस समय इलेवेंथ में होंगे, वो अगले साल जब जाएँगे तो उनका पेपर साल में दो बार होगा और जो भी बुक मतलब जो भी पेपर होगा वो open book exam होगा। यहाँ पे देखिए, एक न्यूज़ तो ये हुई और एक, एक दूसरी न्यूज़ है यहाँ पे, एक सेकेंड, जो भी ये न्यूज़ है ये रियल है, आप इसमें बिल्कुल भी वो ना करें, ये सच में ये न्यूज़ आई है। अब देखिए यहाँ पे एक डीडी न्यूज़ है जो आप जानते हैं, बहुत ही फेमस न्यूज़ चैनल है और जिसमें आप जान आप सभी जानते हैं जैसे कि CBSE का मतलब ही होता है central board of secondary education, इसका मतलब यही होता है। और इन्हें देखिए इसमें क्या लिखा है, the central board of secondary education is planning a pilot run of open book exam in selected school for classes nine to twelve later this year. यानी कि इस साल के बाद नौ से लेकर बारह तक, यानी कि जो भी स्टूडेंट चाहे वो नौ में हो, दस में हो, ग्यारह में, बारह में, किसी भी क्लास में हो, आपका जो वो सेलेक्टेड स्कूल में होगा। ऐसा नहीं कि सारे स्कूल्स में होगा। अगर आपका जो स्कूल का नाम है या जो आपके कॉलेज का नाम है, अगर वो सेलेक्टेड लिस्ट में है तो आपका पेपर ऐसा ही होने वाला है। और यहाँ पे open book exam का मतलब यही होता है कि आपका जो पेपर होगा साल में दो बार होगा। और open book exam का मतलब है जब आप पेपर देने बैठोगे तो आपके उस सब्जेक्ट से रिलेटेड बुक जो भी आपके स्कूल में लगती है वो आपके हाथ में होगी, लेकिन आपके जो क्वेश्चन का पैटर्न होगा वो डिफरेंट होगा। ऐसा नहीं है कि जो बुक में क्वेश्चन है आपको सेम टू सेम मिल जाने वाला है। जो क्वेश्चन होगा, जो आपका क्वेश्चन होगा वो आपके कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चन होगा। इसका मतलब ओपन बुक यानी कि ओ बी ई का मतलब यही है कि जो भी आपका पेपर आप जब देने बैठेंगे आपके पास जो भी बुक होगा उसमें से उस जो कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आएँगे और आपका ये आपको देखने के लिए इसकी मतलब इसका उद्देश्य यही है कि ये देखना कि बच्चों के बच्चों के अंदर कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी कितनी है, यानी कि वो कॉन्सेप्ट को बच्चा कितने अच्छे से समझ रहा है। तो यहाँ पे देखिए एक दो न्यूज़ आप मैंने आपको दिखाया है, एक न्यूज़ आप और देख लीजिए, ALL INDIA RADIO NEWS, इसमें भी देखिए सेम चीज़ें आप, आपको देखने को मिल जाएंगी। According to official board is planning assessment in selected schools targeting subject English, mathematics and science for classes. जो भी जो भी क्लासेस हैं इन सब का जो पेपर होगा आपका वो सेलेक्टेड होगा और आपको open book exam होगा आपका। तो इसके बारे में आप सभी अभी से अलर्ट हो जाइए। जो, जो इस साल में है टेंथ और ट्वेल्थ में वो तो सत, वो तो उनका तो ठीक है, लेकिन जो अगले साल जाएंगे उनके लिए थोड़ी दिक्कत है। तो आपको अभी से इसके लिए तैयारी करनी होगी क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम होगा वो बहुत ही टफ होने वाला है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कीजिएगा और ऐसे न्यूज़, न्यूज़ पाने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो इस समय बोर्ड एग्ज़ाम में हैं या फिर जो अगले साल बोर्ड एग्ज़ाम देने वाले हैं। और लाइक करना ना भूलें अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो। और यहाँ पे आप open, open book exam और स-, को बहुत ही अच्छे तरीके से समझें ताकि क्योंकि आपके आने वाले पेपर में आपके लिए बहुत ही ये हेल्पफुल है। So guys, thank you for watching my video.